कर दो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Haryana exam by Exampur YouTube channel पर। मेरा नाम है शशांक कौरव और हम स्टार्ट कर चुके हैं एक बहुत ही शानदार सा सेशन। और भैया सभी लोग जल्दी इस सेशन में जुड़ जाएं और एक बार मुझे यहाँ पर बता दीजिए कि ऑडियो सही आ रहा है, वीडियो सही आ रहा है, सब कुछ क्लियर चल रहा है। तो फटाफट एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे बता दें सभी लोग कि आप लोगों को कोई दिक्कत में प्रॉब्लम नहीं है। सभी का स्वागत है, welcome, बैठेंगे सभी लोग। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जुड़ते चलें, कोई भी दिक्कत में प्रॉब्लम तो नहीं है, चलेगा। तो शुरुआत करते हैं और आज का सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा, आ, खास होने वाला है। और सबसे पहले तो भैया शुरुआत करने के पहले आप सभी लोगों को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरीके से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और अपने जीवन में रोशनी भरते रहिए, है ना। तो सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के दिन बहुत अच्छे जा रहे होंगे। अच्छा, एक चीज को यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि भैया मैं जितने क्वेश्चन यहाँ पर कराऊंगा, इतना शुभ दिन है आज, और जितने क्वेश्चन मैं कराऊंगा सभी के आंसर करना, गलत करो या सही करो, बिंदास तरीके से आंसर करेगा। तो तैयार हैं सभी? तो एक बार जल्दी से थम्स अप कर दें, यस लिख दें कि सर तैयार है, आरंभ किया जाए। फटाफट सभी जो है वो एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन को, आ, बिना किसी देरी के। चलेगा भैया, सभी लोगों के ऊपर जो है वो लक्ष्मी जी की कृपा बरसे और सबसे पहले तो सरस्वती जी की बरसे। यदि आपके पास सरस्वती हैं तो माँ लक्ष्मी स्वयं चलकर आती हैं, है ना। चलेगा, तो शुरुआत करते हैं भैया आज के सेशन की। और पहला क्वेश्चन सभी को आंसर करना है, गलत करें या सही करें आंसर जरूर करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। चलेगा, निम्नलिखित में से दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे पहले दक्षिण भारत के लिए सैन्य अभियान शुरू किया था? इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी या फिर बलबन? सभी कमेंट सेक्शन में आंसर कर देंगे, क्या होगा राइट आंसर। आपको बताना है कि भैया दक्षिण भारत का अभियान किसने चालू किया था, किसने इसकी शुरुआत करी थी। क्या बात है, welcome welcome सभी का, बहुत बढ़िया। बी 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 और सी आंसर आ रहे हैं। भैया बी कहां से होगा? सी वाले बिल्कुल सही हैं। बिल्कुल दीपावली की आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरीके से हंसते रहें, खेलते रहें, मुस्कुराते रहें। चलेगा, तो भैया ध्यान रखिएगा, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सबसे पहले भारत के लिए सैन्य, भारत के लिए सैन्य अभियान जो है वो यहाँ पर दक्षिण भारत के लिए सैन्य अभियान चालू किया था? तो राइट आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। हम बहुत अच्छे से जानते हैं, आपने पद्मावत मूवी भी देखी होगी, उसमें अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जो है वो बहुत कुछ बताया गया है। उसके पहले हमको ये पता होना चाहिए ये खिलजी आया कहां से। तो अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। सर ये दिल्ली सल्तनत क्या होती है, जरा ध्यान से सुनिएगा।
देखिएगा, दिल्ली सल्तनत की जब हम बात करते हैं, इसकी शुरुआत हमको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। दिल्ली सल्तनत, कोई भी चीज पढ़े तो परफेक्ट पढ़ें। देखो क्या होता है, भारत पर हमेशा से विदेशियों ने साहब कोशिश करी है कब्जा करने की, तो इसी कड़ी में बहुत लोग आते हैं। महमूद गजनवी भी आता है तो मोहम्मद गौरी भी आता है। मोहम्मद गौरी जब भारत आता है, भारत के बहुत सारे एरिया को जीत लेता है। भारत, पाकिस्तान, जो अफगानिस्तान है, यहाँ के बहुत सारे एरियो पर कब्जा कर लेता है मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी बहुत सारे एरियो पर कब्जा तो कर लेता है, लेकिन जब वो भारत से वापस लौटता है तो भैया वापस लौटते समय उसका हत्या कर दी जाती है। किसके द्वारा? कश्मीर में एक जनजाति रहती है, उस जनजाति के द्वारा हत्या कर दी जाती है। एक लड़ाकू जनजाति उसकी हत्या कर देती है। हत्या करने के पहले जब मोहम्मद गौरी जिंदा रहता है, मतलब भारत से लौटने के पहले मोहम्मद गौरी तीन लोगों को भारत का एरिया जो है वो यहाँ पर देखा जाता है। उसमें से एक व्यक्ति रहता है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक क्या करता है साहब? कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश की नींव रखता है, गुलाम वंश का पहला शासक बनता है, है ना। और ये कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो मोहम्मद गौरी का गुलाम रहता है, उसको शासन मिल जाता है। गुलाम वंश की सबसे पहले जो है वो नींव रखने का काम करता है कुतुबुद्दीन ऐबक। उसके बाद उसमें अलग अलग राजा महाराजा आते हैं, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान वगैरह। इसके बाद आता है दूसरा वंश, वो आता है भैया खिलजी वंश। कौन सा वंश आता है? खिलजी वंश, ठीक है। और मैं बता देता हूं पहले दिल्ली सल्तनत में कौन कौन से वंश हुए हैं। तो पहला है आपका कौन सा? गुलाम वंश, दूसरा है खिलजी वंश। और मैंने इसकी एक ट्रिक बनाई है आप लोगों के लिए, भैया ट्रिक जो है वो एक बार लिख देता हूं मैं सभी के लिए, ध्यान दीजिएगा। दिल्ली सल्तनत के वंशों को याद करने के लिए जी के टी एस एल से जो है वो इसको याद रखा जाता है। जी के टी एस एल का मतलब क्या है? जी फॉर गुलाम वंश, के फॉर खिलजी वंश, टी फॉर तुगलक वंश। क्या होता है? तुगलक वंश जो है वो यहाँ पर होता है, इसको आप नोट कर लेंगे। एस फॉर सैयद वंश, एस फॉर सैयद वंश, ठीक है। और एल फॉर लोधी वंश, एल फॉर लोधी वंश। तो ये क्रमानुसार जो है वो पांच वंश हुए हैं दिल्ली सल्तनत में, और ये पांचों वंश आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। गुलाम वंश की स्थापना किसने की? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। खिलजी वंश की स्थापना किसने की? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी आंसर कोई नहीं करेगा, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने की, की खिलजी वंश की स्थापना की। फिर आते हैं भैया तुगलक वंश। तो तुगलक वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गयासुद्दीन तुगलक। तुगलक वंश की स्थापना करता है। सैयद वंश की स्थापना की जाती है खिज्र खां के द्वारा। ये सब मैंने आपको पहले भी बड़े अच्छे से जो है वो याद कराए हैं, उम्मीद करता हूं कि आपको सब अच्छे से याद होगा। लोधी वंश की स्थापना करते हैं बहलोल लोधी, इसको आप नोट कर लीजिएगा, राइट।
अब इसमें से एक आता है कौन सा वंश? खिलजी वंश। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी खिलजी वंश की स्थापना करते हैं। उनके बाद ये इनका जो भतीजा है, भतीजे का नाम रहता है अलाउद्दीन खिलजी। भतीजे के माँ बाप नहीं रहते तो उसका पालन पोषण करता है अलाउद्दीन जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की जब बात करते हैं भैया, तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की जो पुत्री रहती है उससे विवाह कर लेता, उसको पसंद करता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। तो भैया ये अपने चच्चा जो है वो ससुर बन जाते हैं यहाँ पर, है ना। पहले चाचा रहते फिर ससुर बन जाते हैं, क्योंकि सब चलता है वाला काम है। तो क्या होता है साहब, वो क्या करता है, अलाउद्दीन खिलजी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का दामाद बन जाता है और दामाद बनने के बाद उनकी हत्या भी कर देता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी, और बाद में दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर विराजमान हो जाता है। दक्षिण भारत का अभियान जो है वो चलाता है, दक्षिण भारत को जीतने के लिए निकलता है और दक्षिण भारत को जीतने के लिए ये किसे भेजता है साहब? तो वो भेजता है मलिक काफूर। मलिक काफूर जिसे एक, एक किन्नर रहता है जिसे ये खरीदता है और हजार दिनारी में खरीदता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? हजार दिनारी कहा जाता है। किसको? मलिक काफूर को। इसको आप ध्यान रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी वही व्यक्ति, देखो सारे पॉइंट पढ़ना जरूरी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अलाउद्दीन खिलजी की जब बात करते हैं तो मार्केट रिफॉर्म कौन लेकर आया, बाजार सुधार कौन लेकर आया? यही लेकर आया। मार्केट में ऑफिसर्स की नियुक्ति करी किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। हमने सुना था बलबन ने ब्लड और आयरन पॉलिसी चलाई थी, तो भैया रक्त और लोहे की नीति, ब्लड और आयरन पॉलिसी अलाउद्दीन खिलजी ने भी चलाई थी, याद रखना। एक और चीज जाते जाते और सुन लो, हम लोग पढ़ते ना एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये किसान आंदोलन भी हुआ था कि भैया फसल का इतना जो है वो मिलना ही चाहिए, तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस सबसे पहले यदि कोई लेकर आया था तो वो अलाउद्दीन खिलजी था। इसने मार्केट के रेट तय करे थे, कौन सी फसल कितने में बिकेगी, इसको आप ध्यान में रखना, ठीक है, चलेगा। अब बढ़ते हैं आगे, बाकी सभी गुलाम वंश के हैं, ये खिलजी वंश का था, नोट कर लीजिएगा। चलो नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, क्या लिखा है, सभी का आंसर आना चाहिए। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा हुई थी? भारतीय परिषद अधिनियम 1909, भारतीय परिषद अधिनियम 1861, भारत सरकार अधिनियम 1935, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। आंसर करेंगे, जल्दी करेंगे, फटाफट करेंगे, बताएगा क्या होगा भैया राइट आंसर। सभी करते चलें और जीवन में आगे बढ़ते चलें। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं, सभी का आंसर आना चाहिए। बिल्कुल भैया, सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरीके से हंसते खेलते मुस्कुराते पढ़ते रहें। क्या बात है, ए ए ए आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। चलिए ध्यान रखिएगा भैया, तो बहुत सारे बच्चे सी और ए आंसर कर रहे हैं। तो क्या लिखा है, भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा हुई थी? तो भैया ये हुई थी भारत सरकार अधिनियम 1935, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। हमारे संविधान में 70 से 80 परसेंट जो भाग है ना, वो सीधा हमने भारत सरकार अधिनियम 1935 से ले लिया, जो अंग्रेजों ने बनाया था। इसलिए कई बार देखो सरकारें आती क्या बोलते हैं, अंग्रेजों के जमाने के कानून चल रहे हैं और वाकई में बहुत सारे कानून तो अभी जो हाल ही में जो अभी सरकार है साहब, इसने बहुत सारे कानूनों को अलग कर दिया है, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे कानून हैं जो अंग्रेजों के जमाने के चले आ रहे हैं। अच्छा, तो सर 1935 में सिर्फ यही इंपॉर्टेंट है? जी नहीं, और भी चीजें इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान से सुनिएगा। 1935 के अधिनियम की जब हम बात करने पर आते हैं तो ध्यान रखेंगे, भारत शासन अधिनियम, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, जब भी कोई चीज आप पढ़ते हो तो साहब ऐसा पढ़ो कि हमेशा हमेशा के लिए आपका तैयार हो जाए, राइट। तो भारत में सर्वप्रथम संघीय प्रणाली या फेडरल सिस्टम की नींव रखी गई, तो कब रखी गई? 1935 के अधिनियम के द्वारा। केंद्र में द्वैत शासन या डायआर्की की स्थापना की गई। केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का विभाजन किया गया तीन सूची के अंतर्गत, संघ सूची, प्रांत सूची और समवर्ती सूची। तो भैया केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का बंटवारा किया गया। हमने पढ़ा है हमारे संविधान की कौन सी अनुसूची, सातवीं अनुसूची, जिसमें केंद्र और राज्यों के बीच शक्ति की बात की गई है। मतलब इन विषयों पर केंद्र सरकार नियम कानून बनाएगी, फिर राज्य सूची में जो विषय है उन पर राज्य सरकारें नियम कानून बनाएगी, और समवर्ती सूची पर जो विषय है उस पर जो है वो राज्य और केंद्र दोनों सरकारें नियम कानून बनाएंगी। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। कोई भी बच्चा क्लास में बम नहीं फोड़ेगा, है ना, सभी अपने अपने घरों में, घरों में नहीं मतलब घरों के बाहर फोड़िए। सबसे पहली बात तो भैया सुरक्षित रहिए, है ना। चलेगा, आगे बढ़ेंगे। प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त कर दिया गया। इसके तहत 1937 में संघीय न्यायालय या फेडरल कोर्ट की जो है वो स्थापना हुई। इस अधिनियम के द्वारा भारत परिषद, ये एग्जाम में पूछा जाता है, भारत परिषद और इंडियन काउंसिल को कब समाप्त किया गया, तो भैया वो 1935 के अधिनियम के द्वारा समाप्त किया गया। बर्मा, जिसे अभी हम किस नाम से जानते हैं, म्यांमार के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। तो बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया 1935 के अधिनियम में यह प्रावधान आया, लेकिन ये अलग कब होता है, तो ये होता है 1937, 1937 में, नोट कर लीजिएगा। इसके अंतर्गत मुद्रा पर नियंत्रण के लिए भारतीय reserve bank, reserve bank of India RBI का जो है वो क्या किया गया, स्थापना किया गया, वो भी आप ध्यान रखेंगे। इसने दलित जातियों, महिलाओं और मजदूर वर्ग के लिए अलग से निर्वाचन की व्यवस्था भी यहां पर करी गई। ये सारे फैक्ट आपके आते हैं एग्जाम में, तो बड़े ध्यान से, बड़े मन से जो है वो इनको पढ़िएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या लिखा है साहब बताइए। भारत में प्रतिनिधि सभा हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अस्थायी प्रोटेम अध्यक्ष के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इस पद के लिए नाम की अनुशंसा केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा की जाती है। उनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। इस पद के लिए नाम की अनुशंसा प्रतिनिधि सभा में विपक्ष के नेता के द्वारा की जाती है। इस पद के लिए नाम की अनुशंसा प्रतिनिधि सभा के निवर्तमान अध्यक्ष द्वारा की जाती है। आपको बताना है भारत में जो प्रतिनिधि सभा है, मतलब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अस्थायी या प्रोटेम अध्यक्ष के बारे में आपको बताना है कौन सा कथन सही है। मतलब आपको बताना है भैया लोकसभा में जो प्रोटेम स्पीकर बनते हैं ना, उसके हिसाब से बताओ कौन सा कथन सही है। सबसे पहले तो पता होना चाहिए प्रोटेम स्पीकर आखिर होते क्या हैं। आंसर करेंगे, जल्दी करेंगे, बताइए क्या होगा राइट आंसर, फटाफट बताओ, जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, बी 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 आंसर आ रहा है। हाँ जी सर जी, चलिए आंसर करेंगे भैया। तो देखो यदि हम बात करते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, हमारे यहाँ पर इसको लोकसभा जो है वो कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लोकसभा जो है वो यहाँ पर कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा। तो भैया देखो लोकसभा के अस्थायी या प्रोटेम अध्यक्ष के बारे में यहाँ पर क्या बोला गया है, क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, उनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसकी नियुक्ति भैया? तो भैया यहाँ पर आप ध्यान में रखिएगा प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति। अच्छा, अभी एक चीज ध्यान रखना, प्रोटेम स्पीकर होता क्या है। सबसे पहले तो हमको यह पता होना चाहिए कि प्रोटेम बना कैसे है। तो ये बना है दो शब्दों से, किससे? प्रो प्लस टेम्पोर। किससे बना है? प्रो, प्रो प्लस टेम्पोर से जो है वो यहाँ पर ये मिलकर बना है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। प्रो प्लस टेम्पोर की बात करेंगे तो भैया इसका मतलब क्या होता है? कुछ समय के लिए। किसके लिए? कुछ समय के लिए। तो याद रखिएगा प्रोटेम स्पीकर कौन कहलाएगा? तो भैया जो कुछ समय के लिए स्पीकर बनाया गया है, कुछ समय के लिए लोकसभा का अध्यक्ष बनाया गया, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। प्रोटेम स्पीकर होता क्या है, करता क्या है, और जो सत्रहवीं लोकसभा थी, सत्रहवीं लोकसभा मतलब 2019 में जो नई लोकसभा का गठन किया गया, वो सत्रहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन थे? कोई बताएगा मुझे? सत्रहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर का नाम बताइए, कौन बताएगा बताइए। चलिए कोई बात नहीं, सत्रहवीं लोकसभा की बात करेंगे तो भैया इसके प्रोटेम स्पीकर थे वीरेंद्र कुमार जी। कौन थे? वीरेंद्र कुमार थे, इनको आप ध्यान रखिएगा। और ये मध्य प्रदेश की विधानसभा में चुने, मध्य प्रदेश से जो है वो चुनकर पहुंचे थे। अच्छा सर, प्रोटेम स्पीकर बनाते किसको? प्रोटेम स्पीकर उसे बनाया जाता है, प्रोटेम स्पीकर उसे बनाया जाता है जो कि सदन में सबसे बुजुर्ग होता है, ठीक है, सदन में सबसे बुजुर्ग होता है, उसे क्या बनाया जाता है? प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है। तो वीरेंद्र कुमार जी को बनाया गया था, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज, प्रोटेम स्पीकर आखिर करता क्या है? प्रोटेम स्पीकर जो है आखिर करता क्या है? तो इसका सिर्फ एक ही काम है, क्या है? नए आए हुए सदस्यों को क्या करना है? सदस्यों को शपथ दिलाने का काम है, शपथ दिलाने का काम है। क्या होता है भैया? देखो नई लोकसभा का गठन हुआ है, अभी अध्यक्ष बने नहीं है, तो अब शपथ तो होगी ना, तो पहले शपथ दिलाएंगे, फिर अध्यक्ष का चुनाव होगा, अध्यक्ष को जो है वो रखा जाएगा। तो शपथ कौन दिलाएगा? तो प्रोटेम स्पीकर सभी सदस्यों को शपथ दिलाने का क्या करते हैं, काम करते हैं। बाद में अध्यक्ष जो है वो सारी चीजों को संभालते हैं। सिर्फ इनका इतना ही काम होता है और कुछ नहीं। समझ में आ गया? कोई दिक्कत में प्रॉब्लम यहां तक? चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अच्छा, क्वेश्चन में आगे बढ़ने के पहले भैया, चूंकि है दीपावली और आप सभी भी हमारे परिवार के हो एक सुंदर से सदस्य, तो भैया ध्यान रखिएगा, इस दीपावली सिलेक्शन के साथ दीजिए अपने परिवार को खुशियों की सौगात। अभी एनरोल करें एग्जामपुर के कोर्सेज में। भैया एग्जामपुर आपको इस दीपावली क्या दे रहा है? उपहार। दीपावली का समय है, उपहार तो बनता है। तो भैया आप लोगों को मिल रहा है 75% का सीधा डिस्काउंट। बस आपको एक कोड यूज करना है कोर्सेज के लिए, D D I W A L I seventy five, मतलब दिवाली 75 कोड का आप यूज करें और आपको इंस्टेंट हर कोर्सेज में, जितने भी कोर्सेज में अप्लाई होगा, 75% का सीधा डिस्काउंट मिल रहा है। ये एग्जामपुर की तरफ से आप सभी लोगों के लिए जो है वो क्या है, उपहार है। तो भैया यदि आपने अभी तक एग्जामपुर का ऑफिशियल ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो प्ले स्टोर पर जाइए, एग्जामपुर ऐप लिखकर सर्च कीजिए और इंस्टॉल करने के बाद, रजिस्टर करने के बाद आप बैचेस को जरूर ज्वाइन करिएगा। क्योंकि भैया ये जो ऐप है, ऐप को तो इंस्टॉल आपको करना ही है। क्यों करना है? बेनिफिट देखिए ऐप के। यहां पर आपको मिलेगा जॉब अलर्ट, जॉब अलर्ट के साथ साथ स्ट्रक्चर्ड पेड कोर्सेज आपको मिलने वाले हैं, फ्री पीडीएफ्स आपको यहां पर मिलेंगी, अनलिमिटेड क्विज और प्रैक्टिस सेट्स आपको कहां पर मिलते हैं? एग्जामपुर के ऑफिशियल ऐप पर। Free previous year solved question paper और ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट यदि आप देना चाहते हैं तो भैया सब कुछ आपको यहां पर मिलता है एग्जामपुर के ऑफिशियल ऐप पर। तो बिना किसी देरी के सभी लोग एग्जामपुर के ऑफिशियल ऐप को जरूर इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। तो सभी लोगों को हैप्पी दिवाली इस चीज के लिए कि आपको गिफ्ट मिल गया, इसका आप बेनिफिट उठाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है साहब, क्या है? भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस क्षेत्र में 10वीं शताब्दी के अंत में दिद्दा नामक महिला का शासन था? बंगा, आंध्र, कलिंग और कश्मीर। बताइए दिद्दा नामक महिला का शासन कहां पर था, ये आपको बताना है, जल्दी बताएंगे। दिद्दा, बताइए क्या होगा राइट आंसर? दिद्दा नामक महिला का शासन कहां पर हुआ करता था, ये आपको बताना है बिना किसी देरी के, बताइए। वेरी गुड वेरी गुड, सभी आंसर करेंगे, क्या होगा राइट आंसर? चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, D D D D D answer आ रहा है। भैया हरियाणा के बच्चे हैं बड़े होशियार, है ना। और सबसे बड़ी बात है कि दीपावली के दिन आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है। शिक्षा और मतलब जैसे हम पढ़ाई कहें या शिक्षा कहें, कभी नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है, चलेगा, बहुत बढ़िया। राइट आंसर क्या होगा भैया? कश्मीर। याद रखिएगा क्या होगा राइट आंसर? कश्मीर। भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस क्षेत्र में 10वीं शताब्दी के अंत में दिद्दा नामक महिला शासिका का शासन चला? तो भैया वो था कश्मीर में इन्होंने शासन किया था, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जुलाई 2022 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार राज्यसभा के सदन के नेता कौन है? पीयूष गोयल, थावरचंद गहलोत, संबित पात्रा या एल हनुमतैया? आंसर करेंगे, सभी को आंसर करना है क्या कि भैया ये बताइए राज्यसभा में सदन के नेता कौन है? सभी आंसर करें, जल्दी करें, बताइए।
सभी आंसर कर दो, फटाफट कर दो, क्या होगा राइट आंसर बताइए। बहुत बढ़िया, सभी आंसर करें, फटाफट करें, जल्दी करें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी आंसर कर दीजिए, क्या होगा राइट आंसर। बहुत बढ़िया। चलिए, तो यदि हम इसके राइट आंसर की बात करेंगे भैया तो 2000, जुलाई 2022 तक यदि हम प्राप्त जानकारी के अनुसार यदि हम देखते हैं तो भैया राज्यसभा में सदन के नेता या लीडर ऑफ द हाउस जो है वो कौन है, तो ध्यान रखिएगा वो है भैया कौन, पीयूष गोयल जी। कौन है? पीयूष गोयल जो है वो यहाँ पर क्या है, लीडर ऑफ द हाउस है, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, पूछा जाएगा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बताइए, तो तुम क्या बोलोगे? तो भैया लीडर ऑफ द ऑपोजिशन आपको कौन मिलेंगे? मल्लिकार्जुन खड़गे मिलते हैं। कहां पर? राज्यसभा में एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपसे एग्जाम में आता है इसलिए ध्यान रखेंगे। अच्छा, बार बार आ रहा है राज्यसभा का नाम, तो याद रखिएगा सबसे पहले संसद को हमने कई बार पढ़ा है, संसद के तीन अंग होते हैं, कौन कौन से? पहले आपके होंगे राष्ट्रपति, दूसरे आपके होंगे लोकसभा और तीसरा आपका है राज्यसभा। याद रखिएगा, राज्यसभा की बात करेंगे इसे अपर हाउस या उच्च सदन कहा जाता है, लोकसभा को लोअर हाउस या क्या बोलते हैं इसको, निचला सदन कहा जाता है, और राष्ट्रपति जी को राष्ट्रपति ही कहेंगे। संसद का आर्टिकल क्या है भैया? तो संसद का आर्टिकल है आर्टिकल 79। राष्ट्रपति के आर्टिकल की बात करेंगे तो अनुच्छेद बावन आप यहां पर याद कर लीजिएगा। लोकसभा के आर्टिकल की बात करेंगे तो भैया लोकसभा का आर्टिकल क्या होता है, आर्टिकल 81, और राज्यसभा का आर्टिकल होता है आर्टिकल 80। इन सभी को आप बढ़िया तरीके से याद कर लें, एग्जाम में पूछा जाता है। क्लियर है सभी को? तो भैया बढ़िया तरीके से पढ़ें, कहीं कोई भी चीज छूटना नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्या है? संविधान, चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिकल या फिर कौन सा अनुच्छेद जो है वो हटा दिया गया? बताइएगा। आर्टिकल 31, आर्टिकल 27, आर्टिकल 29 या फिर आर्टिकल 25, अनुच्छेद 25। आंसर करें, जल्दी करें, फटाफट करें, बताइएगा। सभी को आंसर करना है, क्या होगा राइट आंसर, बताते चलें फटाफट। और भैया एक चीज ध्यान रखिएगा, जैसे अभी हाल ही में दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का एग्जाम भी हुआ और वहां पर भी आप देखोगे संविधान संशोधन हो या फिर हो आर्टिकल या अनुच्छेद, लगातार क्वेश्चन बने हैं। तो इसका मतलब आपके बाकी एग्जाम में भी इनसे सवाल आ सकते हैं, क्योंकि आजकल अवेयरनेस काफी ज्यादा हो गई है, तो भैया आपको भी ये चीजें पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए सभी आंसर करेंगे, बताइए। संपत्ति का अधिकार, वेरी गुड, ए ए ए सभी के आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया।
और भैया इतना टफ क्वेश्चन नहीं है, मैंने आपको संविधान संशोधन बहुत बढ़िया तरीके से कराए भी हुए हैं। चलिए आएगा तो चवालीसवें संविधान संशोधन की बात करेंगे तो इसके तहत कौन सा आर्टिकल हटा दिया गया? तो आर्टिकल 31 अनुच्छेद 31 को हटा दिया गया। अनुच्छेद 31 क्या बोलता है? संपत्ति का अधिकार कहता है। क्या कहता है? संपत्ति का अधिकार की यहां पर बात करता है, ठीक है। अच्छा, ये गलतफहमी सभी के अंदर होती है कि संपत्ति पर उनका अधिकार है। पहले हुआ करता था, ये फंडामेंटल राइट था कि भैया हम हैं तो हमारी संपत्ति रहेगी। अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब भैया आपका जो है इसको क्या बना दिया गया है, लीगल राइट कर दिया गया। इसको आप ध्यान में रखिएगा, है ना। आप किसी से जो है वो यहाँ पर संपत्ति के जो है वो कुछ भी हकदार नहीं होते। जरूरी नहीं है कि सरकार आपको संपत्ति दे या कुछ भी दे। पहले होता था ये चीज कि आपको संपत्ति मिलेगी, लेकिन यहाँ पर नहीं है। तो याद रखिएगा। अब इसको कहां भेज दिया गया है, तो ये सेम आर्टिकल अब चला गया आर्टिकल 300 ए में जो है वो इसको डाल दिया गया है, नोट कर लीजिएगा। क्लियर है? अच्छा, सवाल आता है क्या? सवाल आता है आर्टिकल 25 में क्या दिया गया है, तो इसके अंतर्गत आता है राइट टू रिलीजन। क्या है भैया? राइट टू रिलीजन यहां पर आता है। राइट टू रिलीजन का मतलब क्या है? राइट टू रिलीजन का मतलब यहां पर है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, right to freedom of religion, इस तरीके से आप पढ़ सकते हो। तो भैया आपको यहां पर क्या मिलता है कि आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं, उसको अपना सकते हैं। ध्यान रखिएगा। पूछा जाता है संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि सिख समुदाय के लोगों को कृपाण धारण करने का अधिकार है। अधिकार की बात आएगी तो आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक आपको अधिकार दिए हैं, वो आपको पता होना चाहिए। और ये आर्टिकल 25 ही यहाँ पर कहता है कि सिखों को कृपाण धारण करने की अनुमति रहेगी। आर्टिकल 29 के यदि आप बात करते हो अनुच्छेद 29 किस चीज के बारे में है, तो भैया ये है अल्पसंख्यकों के लिए। अल्पसंख्यक हित के जो लोग हैं, अल्पसंख्यक समुदाय के जो लोग हैं भैया, उनके लिए यहाँ पर है कि आप अपने कल्चर को, अपना जो है वो चीजों को यहाँ पर संभाल के रख सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं, याद रखिएगा। आर्टिकल 27, तो 25 से लेकर 28 तक के आर्टिकल आपके धर्म से संबंधित अधिकार आपको देते हैं। 25 में दिया है किसी भी धर्म को मान लो, प्रचार प्रसार कर लो। इसके बाद आता है 26 नंबर का आर्टिकल। 26 नंबर का आर्टिकल क्या कहता है साहब? 26 नंबर का आर्टिकल ये कहता है कि आप जो भी धर्म का कार्य करोगे उसका मैनेजमेंट आप स्वयं कर सकते हो, ये आपको अधिकार है। आर्टिकल 27 कहता है यदि धर्म के नाम पर पैसा आएगा किसी भी रिलीजन में तो उस पर कोई टैक्स या उस पर कोई कर नहीं लगेगा, वो यहां पर कहा गया है, इसको आप नोट करेंगे, ठीक है। ये सब फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकारों के अंतर्गत आते हैं। मौलिक अधिकार संविधान के भाग 3 में आपको मिलेगा, आर्टिकल 12 से 35। और कहां से लिए हैं फंडामेंटल राइट? फंडामेंटल राइट हमने देखे हैं कहां से, तो भैया वो देखे हमने अमेरिका के संविधान से, वहां से प्रेरित होकर हम इसको लेकर आए हैं, ठीक है, चलेगा।
आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्या लिखा है भैया, UN conference on trade and development मतलब यूएनसीटीएडी द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का आ, कौन से नंबर का सबसे बड़ा प्राप्त करता है? निवेश कहां पर, आ, निवेश के मामले में भारत कौन से नंबर पर है? तो तेरहवां, सातवां, ग्यारहवां या नौवां नंबर है दुनिया में भारत का। बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। सभी आंसर करेंगे, जल्दी करेंगे। अच्छा एक चीज ध्यान रखिएगा, इसमें हमारा नंबर मतलब इतने में ही आएगा, लेकिन जब हम बात करते हैं भैया जनसंख्या की, तो जनसंख्या के मामले में दुनिया में नंबर वन आ ही गए हैं, मतलब और क्या ही बोलें, बस गणना करना बाकी है। तो जनसंख्या में कभी भी देश नंबर वन नहीं होना चाहिए। जनसंख्या खूब हो अच्छी बात है, लेकिन जितनी जनसंख्या बढ़ती है उतने ही जो है वो हमको उत्पादन के साधन बढ़ाने होते हैं। यदि उत्पादन के साधन नहीं बढ़ेंगे तो भुखमरी आएगी, बेरोजगारी आएगी, बहुत सारी चीजें उसके साथ में बढ़ती हैं। एक बहुत महान अर्थशास्त्री हुए हैं, उनका कहना है कि अभी जो दुनिया में जनसंख्या का स्तर है, यदि हम जनसंख्या की बात करते हैं तो उसमें उन्होंने एक फॉर्मूला बताया। क्या बताया कि भैया यहाँ पर जनसंख्या जो बढ़ रही है वो बढ़ रही है किसके फॉर्म में, गुणोत्तर श्रेणी में बढ़ रही है। मतलब पहले एक है मान लीजिए जनसंख्या, तो फिर दो हो गई, फिर चार हो गई, फिर यहाँ पर जो है वो आपकी आठ हो गई, फिर सोलह हो गई, फिर बत्तीस हो गई, फिर चौसठ हो गई। लेकिन जो उत्पादन के साधन है, जिनसे हम रोज रोजी रोटी जिनसे हमारी चलती है, या हम भूखे या हमारी जो है वो पेट जिससे भरेगा, आजीविका जिससे चलेगी, उसकी बात जब उन्होंने करी तो उन्होंने बोला कि आजीविका समांतर श्रेणी में बढ़ रही है, उपभोग के साधन समांतर श्रेणी में बढ़ रहे हैं। मतलब पहले एक था यदि कुछ हमारे पास खाने के लिए, अब दो हो गया है, दो के बाद तीन हो गया है, ठीक है, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच, पांच के बाद छह, छह के बाद सात और सात के बाद आठ। अब आप देख सकते हो उपभोग करने की चीजें यदि हमारे पास आठ गुनी बढ़ी हैं, आठ गुनी बढ़ी है, तो हमारी जनसंख्या सोलह गुना बढ़ चुकी है। समझ रहे हो मतलब क्या होगा, जितना समय बीतता जाएगा जनसंख्या बहुत ज्यादा हो जाएगी। आप सोचो इसके बाद कितना बढ़ जाएगा, नौ होगा तो यहाँ बत्तीस हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद आपका और चौसठ हो जाएगा। मतलब यदि आपके खाने पीने का सामान, एक नॉर्मल एग्जाम्पल लें, वो दस गुना बढ़ गया तो आपकी जनसंख्या चौसठ गुना बढ़ चुकी होगी। ये हालत हो जाएगी दुनिया की। तो ये कंडीशन है, तो ध्यान रखिएगा। अच्छा, अभी हमारा क्या है साहब, यहाँ पर ये बोला कि अंकटाड की यहाँ पर क्या आई है भैया, लिस्ट आई है, और बोला है कि प्रत्यक्ष निवेश निवेश में भारत का स्थान कौन सा है, तो भारत का इसमें सातवां स्थान है, ठीक है। भारत जो है वो एरिया वाइज भी यदि देखा जाए क्षेत्रफल की दृष्टि से 2.4% एरिया करीब दुनिया का हमारे पास में है। हम दुनिया के सातवें सबसे बड़े देश भी हैं, वो भी आप ध्यान रखना। ये अच्छी बात है कि हमारा देश बड़ा है, जनसंख्या बस बढ़ती तो दिक्कत हो जाती, ठीक है, इसको आप ध्यान रखना। अच्छा, जब अंकटाड की बात करेंगे तो मुझे आप लोग ये बताइए अंकटाड की स्थापना कब हुई थी? आ सकता है ना क्वेश्चन, अंकटाड की स्थापना कब हुई थी? तो अंकटाड की स्थापना होती है 1964, 1964 में। कब होती है? 1964 में होती है। दुनिया में सबसे ज्यादा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आखिर हुआ कहाँ पर है? तो भैया याद रखिएगा वो हुआ है कहाँ पर? अमेरिका में, United States of America, note कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, आते हैं आठवें नंबर के क्वेश्चन पर। महाजनपद युग के दौरान उज्जैन की राजधानी थी, क्या थी? कौशल, अवंती, पांचाल या फिर मगध? जरा आंसर करके बताएं, फटाफट बताएं। चलेगा, सभी आंसर करेंगे, क्या होगा राइट आंसर? आपको बताना है क्या महाजनपद युग के दौरान उज्जैन की राजधानी क्या थी? आंसर करें, फटाफट करें, जल्दी करें, बताइए। अच्छा एक चीज और ध्यान रखेंगे, बोलो क्या अभी हाल ही में आपने सुना होगा क्या उज्जैन गए थे नरेंद्र मोदी जी, सुना है? कहाँ गए थे? उज्जैन गए थे। मैं तो कहता हूं कि यदि साक्षात भगवान के दर्शन करना है तो उज्जैन जाना चाहिए, है ना। साक्षात भगवान के दर्शन, आप वहां पर ये फील आएगा आपको जब वहां पर आरती वगैरह होती है, भगवान के दर्शन होते हैं। तो उज्जैन साहब महाकाल की नगरी के नाम से जानते हैं। आज भी यहाँ के लोग महाकाल को अपना राजा समझते हैं और राजा की सवारी भी निकालते हैं पूरे एरिया में। बहुत पुरानी जगह है और बहुत कुछ वहां पर आपको आज भी पुरातन काल का देखने को मिलेगा, जैसे कि काल भैरव मंदिर, जिन जो कि शराब पीते हैं। यदि आप उनकी मूर्ति में शराब टच करते हो तो वो पूरा शराब पीते हैं। उस पर रिसर्च भी बहुत हुई है, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। पृथ्वी का केंद्र कहा जाता है उज्जैन। उज्जैन में पृथ्वी का केंद्र है और पृथ्वी पुत्र का एकमात्र दुनिया में यदि कोई मंदिर है तो वो आपको उज्जैन में मिलता है। मंगलनाथ का आपको मंदिर मिलता है। मतलब यदि आप कहा जाता है, ये मैं अपनी बातें नहीं बता रहा हूं, ये वहां पर कही हुई बातें जो प्रचलित है उनकी बात कर रहा हूं। कहा जाता है यदि आप मांगलिक हैं तो यदि आप पूजा कराते हो मंगलनाथ में तो आपके मंगल के दोष समाप्त होते हैं, है ना। बहुत बड़े बड़े एक्टर सब लोग दुनिया भर से पहुंचते हैं वहां पर। तो बहुत सारी चीजें। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि जब नरेंद्र मोदी जी अभी दो तीन दिन पहले वहां पर आए थे तो उन्होंने किस चीज का उद्घाटन किया, ये आपको बताना है। उद्घाटन किस चीज का किया था, तो इस बात को ध्यान रखिएगा भैया। इनके द्वारा उद्घाटन किया गया श्री महाकाल लोक का। किसका? श्री महाकाल लोक का, है ना, महाकाल लोक, इसका इन्होंने उद्घाटन किया। यहाँ पर महाकाल भगवान शिव से संबंधित बहुत सारी चीजें देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो अभी क्या क्वेश्चन है, महाजनपद युग के दौरान उज्जैन की राजधानी क्या हुआ करती थी? तो आंसर क्या करोगे भैया? उज्जैन की राजधानी हुआ करती थी अवंती। यहां पर अशोक भी राज्यपाल रहे, है ना, बाद में भारत के सम्राट भी बने। ध्यान रखना, महाजनपद काल की बात करते हैं तो भैया कितने महाजनपद हम पढ़ते हैं? महाजनपद आर्यों के द्वारा बसाए गए एक ग्रुप थे। आर्य जो है वो विदेश से हमारे यहाँ पर आए। आर्यों की एक्चुअली पहचान कभी जीवन में नहीं हो पाई कि वो कहाँ से आए। अलग-अलग तरीकों से पता चला कि मध्य एशिया से आए, कहीं यूरेशिया से आए, कहीं से भी आए, इस तरीके से चीजें थी।
जब भारत में आए वो बसे तो अपना जो है वो ग्रुप बनता है, कोई भी बनाएगा तो उस तरीके से महाजनपद यहाँ पर बनना चालू है। टोटल कितने महाजनपद हैं? तो 16 महाजनपद यहाँ पर हैं और 16 में से सारे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। पूछा जाता है इस महाजनपद की राजधानी बताइए, पूछा जाता है ये राजधानी किस महाजनपद की है, तो ध्यान रखिएगा। और एक और क्वेश्चन आता है, सबसे बड़ा महाजनपद कौन सा है, राइट? तो सारे आंसर मिलेंगे आपको। काशी महाजनपद की बात करेंगे तो राजधानी है वाराणसी। कौशल महाजनपद की बात करेंगे तो राजधानी है श्रावस्ती। अंग महाजनपद की बात करेंगे तो राजधानी है चंपा। चेदी महाजनपद की बात करेंगे तो राजधानी मिलेगी शक्तिमती। वत्स महाजनपद की बात करेंगे तो राजधानी है कौशाम्बी। कुरु महाजनपद की बात करेंगे तो राजधानी है इंद्रप्रस्थ। पांचाल महाजनपद की बात करेंगे तो अहिंछन्न या काम्पिल्य जो है वो यहाँ की राजधानी है। मत्स्य महाजनपद की राजधानी की बात करेंगे तो विराटनगर जो है वो इसकी राजधानी है, ध्यान में रखिएगा। बात करेंगे सूरसेन महाजनपद की तो राजधानी है मथुरा। अस्मक महाजनपद की राजधानी तीन चार प्रकार से कही जाती है, पैठान, प्रतिष्ठान, पोतन और पोटल, ध्यान में रखेंगे, ठीक है, चलेगा। फिर आते हैं भैया अवंती, तो अवंती महाजनपद की राजधानी क्या थी? उज्जैन, महिष्मती, याद रखिएगा। गांधार की बात करेंगे तो तक्षशिला इसकी राजधानी हुआ करती थी। कंबोज महाजनपद की राजधानी हाटक या राजपुर थी। बज्जी महाजनपद की राजधानी वैशाली। मल्ल महाजनपद की राजधानी आपकी कुशीनगर और पावा। और मगध महाजनपद की राजधानी गिरिव्रज या राजगृह जो है वो हुआ करती थी, ध्यान रखेगा। यदि मैंने बोला था पूछा जाएगा सबसे बड़ा महाजनपद कौन सा है, तो आंसर क्या करोगे? सबसे बड़ा महाजनपद और सबसे ज्यादा फेमस जनपद था मगध महाजनपद, इसको आप ध्यान रखिएगा। जहां पर हर्यक वंश आता है बिंबिसार जिसके संस्थापक रहते हैं, जहां पर नंद वंश आता है जिसके संस्थापक रहते हैं महापद्मनंद। महापद्मनंद नंद वंश के संस्थापक और नंद वंश का अंतिम शासक होता है घनानंद। घनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य क्या करते हैं साहब? नींव रखते हैं मौर्य साम्राज्य की। और मौर्य साम्राज्य में बिंदुसार, अशोक और अशोक के बाद बहुत सारे राजाओं के बाद आखिरी में आते हैं बृहदत्त मौर्य। बृहदत्त मौर्य को उनके सेनापति कौन? पुष्यमित्र शुंग क्या करते हैं साहब? मार देते हैं। मारने के बाद एक सौ पचासी ईसा पूर्व में शुंग वंश की नींव रखी होती है, जो कि एक ब्राह्मण वंश होता है। तो इस प्रकार से मगध पर जो है वो शासन चलता है, नोट कर लेंगे, ठीक है, चलेगा। आगे बढ़ेंगे, आंसर करेंगे सभी लोग। सातवीं शताब्दी के दौरान राज व्यवस्था के संदर्भ में सामंत शब्द का अर्थ क्या था? वित्त मंत्री, अधीनस्थ शासक, वाणिज्य मंत्री या शाही मुंशी? आंसर करेंगे। क्या बताना है भैया, सामंत का मतलब क्या था सेवेंथ सेंचुरी में, सातवीं शताब्दी में? सभी आंसर करें, जल्दी करें, बताइएगा। सभी आंसर करें, क्या होगा राइट आंसर, फटाफट बताएंगे। सातवीं सेंचुरी में क्या होता था भैया सामंत का मतलब बताइए। सामंत जो होते थे ना वो एक्चुअली क्या होते थे?
पहले बता दो फिर बताता हूं। सभी आंसर करें, जल्दी करें, फटाफट करें, बताइए। चलिए, तो बी और सी आप लोगों के आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो भैया, सभी को आंसर करना जरूरी है, आप गलत करें या सही करें, आंसर आना चाहिए, तभी तो आपके पढ़ने का मतलब है। आपको अपनी गलतियां फील होना चाहिए, गलती पता चलने से भी कुछ नहीं होता। यदि आप अपने जीवन में गलती को मानोगे नहीं तो सीखोगे नहीं, और सीखोगे नहीं तो जीवन में आगे नहीं बढ़ोगे। ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। चाहे आप एग्जाम की बात करें और चाहे आप जीवन की बात करें, ठीक है। सबसे बड़ी बात होती है एक्सेप्ट करना। जैसे एक, एक एग्जाम्पल देता हूं, क्योंकि आज दिन बहुत अच्छा है तो भैया मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध क्या बोलते हैं? गौतम बुद्ध ऐसी थोड़ी ना है कि भैया संसार के सारे दुखों को मिटाने के लिए ये चीजें कर लो। गौतम बुद्ध सबसे पहले बोलते हैं कि दुख है, ऐसे ही करना चाहिए। पहले आप मानो तो गलती है, फिर क्या बोला, दुख है और दुख को क्या किया जा सकता है, दुख को उत्पन्न किया जाता है। तो आप मानो कि आपने दुख को उत्पन्न कर लिया, फिर उन्होंने क्या बोला, दुख से मुक्ति भी है, और मुक्ति कैसे मिलेगी, अष्टांगिक मार्गों से। ये सब चीजें जो है वो बताई गई हैं। तो देखिएगा सामंत का मतलब क्या होता है, तो मैक्सिमम आंसर बिल्कुल सही है, बी आंसर, अधीनस्थ शासक, बड़े बड़े जमींदारों को, है ना, बड़े बड़े जमींदार, या बोलना चाहिए जमीनों का जो प्रमुख होता था, तो बड़े बड़े जमींदारों को सामंत कहा जाता था, याद रखिएगा। जमींदार या फिर राज्य के प्रमुख, जमींदार या फिर राज्य के प्रमुख सामंत कहलाते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और आंसर करेंगे। गुप्त शासक समुद्रगुप्त को अपने सिक्कों पर निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हुए दिखाया गया है? मृदंग, वीणा, तबला या फिर सारंगी। आंसर करेंगे, जल्दी करेंगे, फटाफट करेंगे, बताइए। सभी करते चलें, आगे बढ़ते चलें। ए ए ए आंसर आ रहा है, क्या बात है। सभी आंसर करेंगे, क्या होगा राइट आंसर? बहुत बढ़िया, सभी आंसर करें। गुप्त शासक समुद्रगुप्त को अपने सिक्कों पर निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हुए दिखाया गया है, ये आपको बताना है, देर नहीं करना, बता दीजिए। चलेगा, बहुत बढ़िया, है ना। और चूंकि आज है दीपावली, तो भैया कोई भी जो है वो बम नहीं फोड़ेगा क्लास में, है ना। जिसके भी बम फूट रहे हैं वो फोड़ेगा बिल्कुल नहीं, चलेगा। तो एक चीज यहां पर आपको ध्यान में रखना है, समुद्रगुप्त सिर्फ इतना ही नहीं पूछे जाते, समुद्रगुप्त कितना पूछे जाते, समुद्रगुप्त खूब पूछे जाते हैं। बोलो क्या? देखिए समुद्रगुप्त की बात करते हैं भैया, गुप्त साम्राज्य के एक महान शासक हुए हैं समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है वो भी बात करेंगे, किसने कहा वो भी बात करेंगे। क्या कहा जाता है भैया? भारत का नेपोलियन कहा जाता है। क्या है? भारत का नेपोलियन। नेपोलियन दुनिया को जीतने निकला था, भारत का नेपोलियन कहा जाता है। किसने कहा था? विंसेंट स्मिथ ने कहा था। क्यों कहा था वो भी तो पढ़ना जरूरी है। विंसेंट स्मिथ ने कहा था, ध्यान में रखिएगा, है ना। विंसेंट स्मिथ ने कहा था। क्यों कहा था? क्योंकि भैया यहां पर समुद्रगुप्त निकले थे विजयी अभियान पर। विजयी अभियान एक तरफ से जीतते हुए निकले, और जीतते हुए भी कैसे निकले? सबसे पहले आर्यावर्त को जीत लिया। आर्यावर्त मतलब नॉर्थ इंडिया वाला बहुत बड़ा भूभाग जीत लिया। फिर क्या किया? दक्षिणावर्त जीता, मतलब कि साउथ इंडिया वाले भूभाग को जीता। इस सब इतिहास को लिखते समय विंसेंट स्मिथ लिखते हैं कि साहब ये तो भारत के नेपोलियन है। कौन है? समुद्रगुप्त, याद रखेगा। तो गुप्त शासक समुद्रगुप्त को सिक्कों पर क्या बजाते हुए दिखाया गया है? तो भैया ये बजा रहे हैं बीणा। क्या बजा रहे हैं? बीणा। अच्छा, गुप्त काल के एक और महान शासक हुए हैं कुमार गुप्त, जिन्होंने क्या किया था? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी। इन्हीं के समय में होती है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना, और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करने वाले कुमार गुप्त का भी सिक्कों पर क्या मिलता है? चित्रण मिलता है। जो कुमार गुप्त का जब सिक्कों पर चित्र मिलते हैं तो याद रखिएगा कैसे चित्र मिलते हैं, तो ये हाथी पर बैठे हुए हैं। कैसे बैठे हैं? हाथी पर बैठे हैं, हाथी पर बैठे हैं। और आप लोग यदि अच्छे से पढ़ाई लिखाई नहीं करोगे तो देखना गधे पर बैठने का जो है वो नौबत ना आए, है ना। इस बात का ध्यान रखिएगा। वैसे मुझे पता है कि आप लोग बहुत मेहनत से पढ़ाई करते हैं, बहुत ईमानदारी से पढ़ते हैं, और चूंकि आप पढ़ रहे हो तो आप जीवन में कहीं ना कहीं तो पहुंचोगे, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आंसर करो, जल्दी करो। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य प्राकृतिक रबर का एक प्रमुख उत्पादक है? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, केरल या फिर महाराष्ट्र का है? क्या कहोगे आंसर? जल्दी करें, फटाफट करें, जल्दी करें, बताइएगा। सभी को आंसर करना है भैया। गुप्त साम्राज्य को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। जैसे गुप्त साम्राज्य के पहले शासक श्री गुप्त हुए, घटोत्कच भी आए, है ना, चंद्रगुप्त प्रथम आए, समुद्रगुप्त आए, कुमार गुप्त आए, चंद्रगुप्त द्वितीय आए, जिन्हें विक्रमादित्य की उपाधि मिली। इन्होंने उज्जैन में शासन किया था, वो भी आप ध्यान में रखना। बहुत कुछ रहता है बताने के लिए। चलेगा, सभी आंसर करें, जल्दी करें, फटाफट करें, बताइए। बहुत बढ़िया, सभी आंसर करें, क्या होगा राइट आंसर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो ध्यान रखेंगे यहाँ पर कौन सा राज्य प्राकृतिक रबर का मुख्य उत्पादक है, तो वो है भैया आपका कौन सा? केरल। केरल जो है वो प्राकृतिक रबर का मुख्य उत्पादक है। प्राकृतिक रबर का यदि हम मुख्य उत्पादक की बात करते हैं तो ये बताओ प्राकृतिक रबर आखिर बहुलक किसका है? तो प्राकृतिक रबर जो है वो बहुलक है। किसका बहुलक है भैया नेचुरल रबर? तो वो है आइसोप्रीन का। आइसोप्रीन का बहुलक है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। किसका बहुलक है? आइसोप्रीन का बहुलक है, ठीक है। पॉलीमर ऑफ आइसोप्रीन क्या होगा भैया? प्राकृतिक रबर।
अच्छा, प्राकृतिक रबर जो है वो निकलती कैसे है? प्राकृतिक रबर को निकालने के लिए एक पेड़ होता है, ठीक है, एक पेड़ होता है और पेड़ से प्राकृतिक रबर निकाली जाती है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जो होते हैं वहां पर पाया जाता है। प्राकृतिक रबड़ के पेड़ को ऐसा काटा जाता है और उसके लेटेक्स से ये निकलती है प्राकृतिक रबड़। ध्यान रखिएगा, वाइट वाइट वो पेड़ में ऐसे करके लटका देते हैं ना, ऐसे काटेंगे और यहाँ पर लटका देते हैं तो वो आराम से वो जो थैला रहता है या जो भी उनका पात्र रहता है उसमें भरती जाती है रबड़, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्या लिखा है साहब, निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली में इसके घटकों में से एक के रूप में लोहित नामक नदी है? गोदावरी, नर्मदा, गंगा या फिर ब्रह्मपुत्र। आंसर करो, निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली में इसके घटकों में से एक के रूप में लोहित नामक नदी है? आंसर करेंगे, जल्दी करेंगे, फटाफट करेंगे, बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। बहुत बढ़िया, सभी आंसर करें। निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली में इसके घटकों के रूप में लोहित नामक नदी है? बताइए क्या होगा राइट आंसर, फटाफट बताएं, जल्दी बताएं। बहुत बढ़िया, ए ए ए आंसर आ रहा है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। क्या लगता है तुम्हें? गोदावरी। बहुत सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं डी, वेरी गुड, क्या बात है, सभी करते चलें, आगे बढ़ते चलें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो यहां पर यदि हम बात करते हैं इसके घटकों के रूप में लोहित नामक नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, लोहित नदी, याद रखिएगा। पूछा जाएगा ब्रह्मपुत्र नदी कहां से निकलती है? ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट से निकलती है और जो ग्लेशियर से निकलती है उसका नाम क्या है? वो है चेमा योंगडोंग हिमानी, चेमा योंगडोंग हिमानी या ग्लेशियर से, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर तिब्बत मानसरोवर झील के पास से निकलती है भैया। क्या वो आपकी निकलती है भैया? वो निकलती है ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में क्या कहते हैं? वहां ब्रह्मपुत्र नहीं कहते, क्या कहते हैं भैया? उसे कहते हैं सांगपो। क्या कहते हैं? सांगपो कहते हैं। क्या कहते हैं? सांगपो कहते हैं। फिर तिब्बत से होते हुए अरुणाचल प्रदेश से एंटर करके क्या करती है ब्रह्मपुत्र नदी? भारत में जब एंटर करती है, एंटर करते समय उसे कहा जाता है क्या? वो कहा जाता है सियांग या दिहांग नदी। ठीक है, इस तरीके से आती है, ऐसे आएगी और ऐसे करके एंटर करती है। तो यहां पर कहते हैं सांगपो, यहां पर कहते हैं सियांग या दिहांग नदी, सियांग या दिहांग नदी जो है वो यहां पर कहते हैं। और फिर जब एंटर कर जाती है तो कहते हैं भैया ब्रह्मपुत्र नदी। और याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में ये एंटर करती है और ब्रह्मपुत्र नदी पर दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड आपको मिलेगा, दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप आपको मिलेगा। क्या नाम है उस नदी द्वीप का? बनना चाहिए आपको। अभी एक एग्जाम में क्वेश्चन भी आया था, दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड, दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड आपको कहां पर मिलता है? वो मिलता है ब्रह्मपुत्र नदी और उसका नाम है Majuli island, Majuli river island. इसको आप नोट कर लीजिएगा। समझ में आ गया?
चलिए, तो लोहित नदी से मिलने के बाद ही जो है वो यहाँ पर इसको क्या जाना जाता है, ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जो है वो जाना जाता है। अच्छा, लेकिन जब कोई महापुरुष आता है तो बोलता है तिब्बत का बता दिए, अरुणाचल प्रदेश का, भारत में एंट्री करने का बता दिए, लेकिन जब ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में एंटर करती है तो उसे किस नाम से जानते हैं, कौन बताएगा? तो ब्रह्मपुत्र नदी जब बांग्लादेश में एंटर करती है तो भैया ध्यान रखिएगा उसे हम जमुना नदी के नाम से जानते हैं। किस नदी के नाम से? जमुना नदी के नाम से। देखो क्या होता है, एक तरफ से आती है मां गंगा, एक तरफ से आती है कौन? ब्रह्मपुत्र नदी। बे ऑफ बंगाल में जाकर मिलती है, लेकिन मिलने के पहले दुनिया का, कहाँ का, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है, सुंदरवन का डेल्टा। याद रखिएगा दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनता है, ध्यान रखेंगे। हमारा देश इसलिए तो उन्नत है क्योंकि हमारे पास है नदियां। नदियां जहां पर होती है, पानी जहां पर होता है, वहां की सभ्यता वैसे ही फलती फूलती है, लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, समझ गए। और भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो भी हम जानते हैं भैया, वो है गंगा नदी। 2525 किलोमीटर लंबी है गंगा नदी, इसको आप ध्यान में रखना। ठीक, चलो सभी आंसर करेंगे, बताएंगे। थेरुकुथु नाम का लोक नाटक पारंपरिक रूप से किस राज्य से संबंध रखता है? उड़ीसा, तमिलनाडु, तेलंगाना या फिर त्रिपुरा? आपको बताना है थेरुकुथु नाम का लोक नाटक पारंपरिक रूप से किस राज्य से संबंध रखता है। लोक नाटक बनना चाहिए। जल्दी से आंसर करें, फटाफट करें, क्या होगा राइट आंसर बताइए। सभी करते चलें, क्या होगा राइट आंसर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी आंसर करें, क्या होगा थेरुकुथु। भैया इसके अलावा और भी लोक नाटक होते हैं, मेले होते हैं। आप जब भी एग्जाम देने के लिए जाएंगे ये चीज जरूर पढ़ लेना, मेलों के बारे में पढ़ लेना, फेस्टिवल्स के बारे में पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज पढ़कर जाइए। ठीक है, डांस, नृत्य ये आपको पढ़ने पड़ेंगे, शास्त्रीय नृत्य भी और लोक जनजातीय नृत्य भी हर एग्जाम में आते हैं साहब। ये कहाँ पर आते हैं? हर एग्जाम में आपको ये देखने को मिल जाते हैं, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें सभी लोग। ठीक है, चलेगा, आंसर करेंगे, जल्दी करेंगे, फटाफट करेंगे, क्या होगा राइट आंसर? तो बी आंसर सबसे ज्यादा आ रहा है। थेरुकुथु नामक पारंपरिक रूप से किस राज्य से संबंधित है? तो याद रखिएगा थेरुकुथु नाम का जो लोक नाटक है वो तमिलनाडु से संबंधित है। तमिलनाडु वही है साहब जहां के गवर्नर का नाम क्या है? यहाँ के गवर्नर हैं आर एन रावी साहब। कौन है? आर एन रावी साहब हैं। और यहाँ के चीफ मिनिस्टर या मुख्यमंत्री की जब आप बात करोगे तो आंसर क्या करोगे? एम के स्टालिन।
कौन है? एम के स्टालिन है, वो भी आप नोट कर लीजिएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। चलिए क्या लिखा है आंसर बताएंगे। जब कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह पर लुढ़कता है तो इसकी गति के प्रतिरोध को किस नाम से जाना जाता है? एक पिंड दूसरे पिंड पर जब लुढ़क रहा है तो उसके गति के प्रतिरोध को किस नाम से जाना जाता है? खींचना मतलब ड्रैग, द्रव मतलब फ्लूइड घर्षण, सर्पी घर्षण या लुढ़कन घर्षण, रोलिंग फ्रिक्शन। आंसर करेंगे, क्या होगा राइट आंसर? फटाफट बताओ, जल्दी बताओ। सिंपल है भैया, क्योंकि इसमें ना हिंदी लिखी है इसलिए आपसे बन जाएगा, बाकी एग्जाम में इंग्लिश में लिखा आता है। ड्रैग लिखा रहेगा, फ्लूइड फ्रिक्शन लिखा रहेगा, स्लाइडिंग फ्रिक्शन, रोलिंग फ्रिक्शन लिखा रहेगा। तो क्या लिखा है क्वेश्चन में ही समझ में आ रहा है। यहाँ क्या लिखा है भैया? तो यहाँ लिखा है लुढ़कता है। क्या करता है? लुढ़कता है, रोल करता है। तो कौन सा घर्षण होगा, कौन सा फ्रिक्शन होगा, लुढ़कन या रोलिंग फ्रिक्शन? क्या होगा? रोलिंग फ्रिक्शन होगा। Option D is the right answer. कौन सा फ्रिक्शन है? रोलिंग फ्रिक्शन है, इसको आप नोट कर लें। तो ये तो सिंपल था, ज्यादा टफ नहीं था। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्या लिखा है सभी आंसर करेंगे। पंचपदरा झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, उड़ीसा, मध्य प्रदेश या फिर राजस्थान? आंसर करें, जल्दी करें, फटाफट करें, बताइएगा। पंचपदरा झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में है, उड़ीसा में है, मध्य प्रदेश में है या राजस्थान में है? झीलें भी भैया बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं लगातार, तो बनना चाहिए। बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आंसर करते चलें, आगे बढ़ते चलें। और सभी लोगों को हैप्पी दिवाली। जो लोग बीच में क्लास को अटेंड कर रहे हैं उन सभी को भी दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलेगा, A A A, very good. Tamil Nadu, Panchpadra झील आपसे बोला गया है। आंसर करके बताओ भैया क्या होगा राइट आंसर, बताइए। पंचपदरा झील जो है वो आपको कहां पर मिलेगी? आंसर करें, जल्दी करें, बताइए। बहुत बढ़िया, सभी आंसर करो, जल्दी करो। बहुत बढ़िया। तो भैया एक चीज यहां पर ध्यान रखेंगे, पंचप्रदा या पंचपदरा झील जो है वो आपको कहां पर मिलेगी? डी और बी सी बहुत आंसर आ रहे थे, ध्यान रखिएगा आप। पंचपदरा झील आपको मिलती है भारत के राजस्थान राज्य में। कहां पर मिलेगी? राजस्थान में आपको मिलेगी। अच्छा, तो क्या सिर्फ यही इंपॉर्टेंट है? नहीं, और भी झीलें हैं साहब जो आती हैं एग्जाम में, जरा ध्यान से सुनिएगा। आइए देखो यहाँ पर ये झीलें बिल्कुल स्पेशली आप लोगों के लिए हैं, अलग-अलग एग्जाम में जो है वो पूछी गई हैं और मैं आपके लिए यहाँ पर लाया हूं, तो बढ़िया तरीके से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या पढ़ेंगे भैया, अलग-अलग राज्यों से मैंने इन झीलों को निकाला है, मैंने नहीं निकाला, झील पहले से निकली थी, मैंने सिर्फ नाम निकाले हैं, ध्यान रखिएगा जो एग्जाम में आती हैं। सबसे पहले जम्मू कश्मीर राज्य की बात करेंगे तो क्या आएगा? बुलर झील कहां पर है? जम्मू कश्मीर। डल झील अनंतनाग, नाग, यहाँ पर नागी नाग मिलेंगे, शेष नाग, कौसर नाग, नाग नागिन, मां गंगाबल और मानसबल झील, ये आपको कहां पर मिलने वाली है? भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में मिलने वाली है। हिमाचल प्रदेश की बात करेंगे तो भृगु, रेणुका, सूरजताल और चंद्रताल झील कहां पर मिलेंगी? तो हिमाचल प्रदेश में मिलेंगी। उत्तराखंड की बात करेंगे तो नैनीताल, डोडीताल, भीमताल, सातताल, नौकुचिया ताल, देवताल, खुरपाताल, राक्षस ताल, ये ज्यादातर ताल जो करके आते हैं नाम एग्जाम में, वो उत्तराखंड पहुंचते हैं, ध्यान रखिएगा। बात करेंगे चंडीगढ़ की, सुखना झील जो है वो ध्यान रखना। राजस्थान की बात करेंगे तो राजसमंद, जयसमंद, साबर, फतेह सागर, डीडवाना, पिछोला और आना सागर झील आपको कहां पर मिलती है? तो ये आपको राजस्थान में मिलती है, ध्यान रखिएगा। बात करते हैं महाराष्ट्र की, तो लोनार झील और पवई झील कहां मिलने वाली है? महाराष्ट्र में मिलने वाली है। थोड़ा और आगे चलेंगे और आगे बढ़ने पर भैया ध्यान दीजिएगा, केरल में, केरल में दो झील सबसे ज्यादा पूछी जाती है, वो है बेवनान झील और अष्टमुड़ी झील। बेवनान झील और अष्टमुड़ी झील ध्यान रखेंगे। बात करते हैं सिक्किम की, तो सोंगमा झील एग्जाम में आती है। बात करते हैं मणिपुर की, तो लोकटक झील आपको पता होना चाहिए। उड़ीसा की बात करेंगे तो चिल्का झील एग्जाम में आती है। तेलंगाना की बात करेंगे तो हुसैन सागर और नागार्जुन सागर झील आती है। आंध्र प्रदेश की बात करेंगे तो कोलेरू और पुलिकट झील एग्जाम में आती है। तमिलनाडु में बात करेंगे तो कोडाई कनाल झील और हरियाणा में बात करेंगे तो सूरज कुंड झील आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो भैया ध्यान से, मन से इन चीजों को पढ़िए, इतनी मेहनत से आपके लिए चीजें लाई जाती हैं, इनको बनाने में लगती है मेहनत, है ना। आपको लगता होगा पांच मिनट का काम है, जी नहीं, सर्च करो कहाँ कौन सी पूछी गई है, उसको सारा का सारा जो है वो डिटेल लेकर आओ। तो बढ़िया तरीके से इनको पढ़िए सभी लोग, ठीक है। अच्छा, एक चीज और भैया जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे बच्चे बीच में जुड़े हैं, तो ये था आज का हमारा पूरा सेशन। और जाते जाते आप सभी लोगों को दीपावली की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आप इस समय पढ़ रहे हैं, आपको भगवान शक्ति दे, धन दे, शिक्षा दे, सब कुछ दे, ध्यान रखिएगा। और आप सभी लोगों को एग्जामपुर की तरफ से एक बहुत सा स्वीट सा प्यारा सा गिफ्ट, हम आपको यही गिफ्ट दे सकते हैं कि जो कोर्स पहले पूरा आपको मिल रहा था, अब हम क्या करेंगे, पूरे कोर्स को मात्र 75, मात्र 25% में आपको मिल जाएगा। मतलब आपको हम दे रहे हैं सब 75% का डिस्काउंट सभी लोगों को। आप इस कोड का यूज करें D I W A L I seventy five. जैसे ही आप इस कोड का यूज करेंगे, अच्छा एक चीज और ध्यान रखना, ये कोड 27 अक्टूबर तक वैलिड है, सभी लोग इसका यूज करिए, बढ़िया तरीके से जो है वो यहाँ पर कोर्स का, इस बेनिफिट का फायदा उठाइए। और सभी के मोबाइल में होना चाहिए एग्जामपुर का ऑफिशियल ऐप, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। बहुत सारे बेनिफिट्स मैंने आपको बताए हैं, प्ले स्टोर में अभी जाइए और सेशन को और, अ, एप्लीकेशन को जो है वो इंस्टॉल करके सारे फायदे आप लोग लीजिए, ठीक है। तो कैसा लगा ये सेशन आप लोग जरूर बताइएगा, और साथ में क्या आप सभी लोगों को एक बार फिर से दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। Thank you very much. Take.